असलाम वालेकुम दोस्तो वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल और दोस्तो आज के इस ब्लॉग के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरा जो भाई का काम है वो कौन सा काम है और हम जो पैटन्स वगारा तयार करते हैं उसको किस तरीके से तयार करते हैं और साथ में अप पोड़ी सफाई करके आ गया हूँ क्यों कि मुझे ब्लॉक्स बनाना था और मैं यह भी दिखाऊंगा कि जो मेरा भाई का ऑफिस है तो मेरा भाई का क्या काम है इस मतलब बुटिक के अलावा जैसे हमारा यूटूब चैनल है आपको मालूम है इसके अलावा हमारा क्या काम है और हम लोग कैसे काम करते हैं तो दोस्तों यह सारी चीज आपको इस ब्लॉक्स में बताने वाला हूँ और इसमें सबसे में चीज में आपको वह समान दिखाऊंगा जो मैं तोल में खरीद के लिए जैसे की बुकरम और जो बड़े-बड़ी कौन होते धागे यह सारी ची होती है दोस्तों आपको मैं उन सब की मतलब एडस के साथ पूरी डिटेल में बदाऊंगा कि आप कहां से उसको मतलब परचेस कर सकते हैं और आप देखना जो दागे और बुकरम में आपको दिखाऊंगा तो बहुत ही बढ़िया चीज़े होंगी वह तो हमारे साथ एंट जुड़े रहें वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना क्योंकि दोस्तों इसी तरीकी के आता रहूंगा जिससे के आपको बहुत ज्यादा फाइदा होगा चली दोस्तों चलते हैं हम अपने भाई के ऑफिस पर सबसे पहले जो तो अम्मी अराम से बस्ता मुस्कुरा रहे हैं मूवी देख रही है तो कौन सी मूवी है अच्छा ही गोल्ड माइन्स की मूवी देख रही है मि तो इंजोई कर दीजिए और हम चलते हैं अपने बुटिक पर और पूरा पूरा मतला आपको टूर कराएंगे तो मैंने दीखाएंगे और बुटिक में जो समान है तोल में लिया हुआ यह सारा कुछ दिखाएंगे फिर में बाद में जो आपने बाइगा दिखाऊंगा कि मेरे भाई का ओफिस कैसा है तो बुटिक का गेट खोलते हुए नहीं दिखाऊंगा क्योंकि उसके जो पौश्टर से मेर सबसे पहले देखिए दोस्तों मैं आपको जो चीज दिखाऊंगा तो यहां पर दियान से देखिए यह बैक साइड में इधर मैंने कैमरा मतलब एक आइना लगाया है यहां पर आपको दिखाऊंगा में बैक कैमरे से क्योंकि देखिए इस आईले का ज्यादा होता है क्योंकि यहांप सकूर में यापको बताता हूं दोस्तों यह मैंने अपने भाई को खड़ा करा, यह मेरे चाचा का लड़का है, और दो महीने पहले मैं इसी की साधी में जो गया था, अभी बरेली, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम खड़े करके कस्टमर को नाप लेते हैं, और यह है कटिंग का काउंटर, ठीक है, आप देख सकते हैं, पहले मैं वीडियो यहीं शूट करता था, तो बाई को मैंने यहाँ पर खड़ा करा, आप धियान से देखना, दोस्तों, यह साइड में ही इसके मिरर है, और आ मिरर में इसको देख सकते हैं, तो मैं क्या करता हूं, जब भी नाप लेता हूं, थोड़ा सा साइड हां, विल्कुल ऐसे सीधर है, थोड़ा आगी चल किया, मिरे को दिखाना है, मैं समझाना चाहता हूं कुछ, तो यह रेखिए दोस्तों, यहाँ पर फायदा क्या है, खड़े करने का, हाथ को ऐसे कर, इस फोन को देगर, इस फोन को दोनों हाथों को ऐसे कर ले, ठीक है, अब मान से, जैसे चैस्ट का, कमर का, और हिप का ना पाता है, तो हम यहाँ पर सीधर में भी देख लेते हैं, इन्चीटेव सीधा है या नहीं है, ठीक है, इससे क्या होता है, कि नाप लेने में असानी होती है, फिर हम सीधी साइड में ऐसे कस्टमर को दिखाते हैं, मीरर की तरफ, और इंचीटे पर रख देते हैं कंदे से जितनी भी length पहननी होती है तो यहाँ पर side में मियूर्चक को मैं थोड़ा हटा रहता हूँ मियूर्चक है मेरा यहाँ पर तो मैं ऐसे मियूर्चक को दिखा रहता हूँ देखे length आपको कितनी चाहिए तो यहाँ पर customer को थोड़ी असानी हो जाती है देखने में लंबाई देखने में कि कितनी लंबाई पहननी है कमीची तो ऐसा एक आईना आपको ज़रू रखना चाहिए तो यह इस तरीके का एक ज़रू राप बनवा ले अगर आपको बुटिक करनी है तो इस तरीके का एक आईना आपके लिए बहुत ज़रूरी रहेगा पिलस में customer यहाँ पर खोज जो है अपनी जोल वगड़ा देख सकते हैं और देखिए भाल से चाचा भी आ गए है तो चाचा को भी मैं बुला लेता हूँ मैं बुलोग सूट कर रहा हूँ और यहाँ चाचा भी आ गए तो अभी चाचा की थोड़ी help लेंगे हम यहाँ पर आ जाओ चाचा तो चाचा एक वाद फोन पकड़ो ज़रा दंग से इसको नाप ले रहा हूँ ना तो नाप लेते वाग थोड़ा इसको capture करना थोड़ा है ठीक है यह भी आना चाहिए ठीक है अब यहाँ से नाप ले रहा हूँ ना तो हमें यह तो पता इंचीटेव सही है कैसा क्या है लेकिन थोड़ा साम इसको ऐसे घुमा लेते तो फीचे की तरबी हमें इंचीटेव का पता चल जाता आप देख सकते हैं कि यह सीधा इंची अब मैं कोने में से दिखा रहा हूं दोस्तों व्यू चाचा बैठ जाओ अदर को सीपया रामसी यासिन तू भी बैठ जा तो यह देखे मेरा एक काउंटर है इस वे कस्टुमर वगरा टेंड करते हैं ठीक है जो भी बुकिंग और आती हम इस काउंटर में अपने रखते है ठीक है फिलाल अभी तो मैंने सिलाई बन कर दी तो इस काउंटर के अंदर सिर्फ क्या है आप देखेंगे पैकिंग वाले मतलब जो है पैकिट है जिसमें हम अपने पैटर्स को पैक करके सेंड करते हैं लेकिन अभी लोगडाउन है तो ज्यादा इसका काम नहीं है तो इसम तो किस तरीके से लेना तो आपने देखा हुआ यहां पर लिखा है ल, M, T, K, F, or B इसका क्या मतलब है यह लंबाई है ठीक है इसको छोड़ दो अब यह मोरी है इसे भी छोड़ दो यह थाई है यह थाई का मेजर्मेंट लिखा है जितना भी आप देख सकते हो नोट कर सकत हो तो मैं अपने सामने रखता हूँ क्योंकि देखिए कभी-कभी 19-20 मेरे से भी हो जाता है तो मैं इसी के अकोटिंग कर देता हूं बिल्कुल फिटिंग सही आती है और जो हम पैटरन को पैक करते हैं यह देखिए दोस्तों यह है पैटरन आप पैकिंग के जो मैंने यहां करते हैं तो उपर मैंने लिखा है पिलाजो पैटरन साइज 22-30 साइज तका है और इसको सिंपल दोस्तों इस तरीके से हम रखते हैं फिर उसके बाद इसका काम आता है जो भी यह मंगवाता है उसका जो आड़स हमारे पास आता पेमेंट होने के बाद तो यहां पे लो थी नहीं इसमें हम पैक करते हैं और इसमें एडस लगाके हम अपने कोरियर वालों को दे देते हैं और आप तक यह अराम से पोच जाता है तो यह सिंपल सा काम है यह पैटरन का मैंने आपको बता दिया अब आते हैं अपने बुकरम पे तो चाचा एक बार पकड़े के पी किसी भी बुटिक पे नहीं मिलेगी यह मिलेगी सिर्फ आपको तोल में सीलंपूर सांतिनोला जहां को तोल का सवान आता है अब देखिए इंचीटेव से नापके दिखाता हूं हंड़ सेंटीमेटर यानि की एक मेटर हो गया अब इसका ज़रा अर्ज देख़वा हूं कि देखिए हो यह बुकरम का अर्ज काउंटर के बरावर कितना अर्ज है इसको नापके दिखाते हैं आपको दोस्तों यह पूरा इंचीटेव यानि की 69 इंच का इसका अर्ज है तो यह बुकरम ऐसी होती है देखिए इसको तो यह देखिए मोड़ दिया इसके प्रैस करो दुबादा से गले बना दो इसका सबसे वड़ा फायदा ही होता है कि जब भी हम कोई भी किसी के गले बनाते हैं धोने के वाद मुड़ते नहीं ठीक है फलकते नहीं वह विल्कुल ऐसी फिनिसिंग रहती पढ़िया वाली लेकिन इसमें थोड़ी सी परेसानी होती है फिट फड़ानकों सबस्टें तो में आपको इस त DR. decent की झाओं आप घल तो जैसे आप इस अदो जट हैं तो यह चोटा थागा पता दिक्कत दिता है अम यहाँ मैं लगाता हूं बड़े दागए आप जितने भी तो यहां पर मैं दो चार आपको उठा के लिखा देखा देखा हूं तो यहां पर लगाने में थोड़ा आसानी रहती है और जैक मसीन में इस तरीके से लगा के आप इसे अराम से यूज कर सकते हूं तो यह जो आप एक दागा लोगे पसुपती का है ठीके टूपल लेकिन अगर यही कौन आप तोल में खड़िकते हों तो यह आपको 270 रुपे की किलो पड़ेगी जिसमें साथ से आठ अराम से चड़ जाती है और एक कौन आप देखो महरूं करता आ रहा है तो यह साली कौने में जितनी भी रखी ना यह तक्रीवन में लेका है तो तेरा सब्सक्राइब करते हैं इसलिए दोस्तों बना रहा हूं अब बंध है समझी नियारा में को कुछ भी तो यह सारी चीजे में बदा हुआ और यहां से देखना इसमें आदे से जादा कच्रा होता है अब यह एक जैसा केलर मैं काहां तक यूज करूँगा देखनें आप जान इजामनी जानी इसमें कुछ धांगे होते दो छट जाते हैं बाकी बिल्कुल बिकार होते हैं किसी भी गांप के निया है मैं को कभी गभी क्या होता है से तोल के उसके पेमिंट करते हूं तो मैं इस तरी में से धागी देखाता हूं यह देखी दोस्तों ब्लैक और वाइट के दागे का पूरा डपा रखाए मेरे पास ठीक है बुटिक की बहुत बुरी हालत है यहां पर धूर मठी काफी है और यह है बैट्रों देखी काफी यहां पर यहां पर आप देखिंगे यह पैटन्स है जो कटिंग करें हूँ ठीक है क्या करें जाते हैं बोलूं बिल बुक तो अपने यह जो रहने चाहिए बिल बुक हो गया हूं जैसे कि यह मैंने पैट बनवा रखी है इसी कालीगर को कुछ नाब लिखके देना हो तो इ यहां पर लिखके देदो तो हमने तरीके से काम करते हैं अब मैं आपको परची भी दिखा देता हूं जो कि ब्लॉग में एक चीज दिखाएंगे देखिए जैसे 2017 का यह सूट था रोमा रोई कस्टुमर का निम है एक सूट पैंट वाला है पूरे में लाइनिंग है गोल ग करेंगे और हमारे ब्लॉग देख करें आपको फाइजर काम वाली चीजी में बता हुआ बाकि जो अपना लाइव स्टाइज चलेगा वो अलग चीज है लेकिन आपके काम में आने वाली चीजे भी आपको पता चले रहें अब देखिए यहां पर ही पैटन्स है जो कमीज के सिंसुल को फाइजिते इन्हों तो अभी पैटिक का में ऊब स्ट मेरा काये लिए ठीक हैं उनके लिए अभी कौरो रखना भी जो रही है ठीक है सेनिटाइजर रही है और यह दोस्तों यह मेरी किट है ठीक है काफी जारा बीमार पढ़ने के बार मैंने सोचा दुबारा से क्रिक्ट खिलना स्टार्ट कर देता हूं तो थोड़ी फिटनेस वगर आ जाएगी इसके अंदर मैंने फूटबॉल व फट जाता तो यह छोटी टेप लगा के मुझे कवर करती है फिर यह चोड़ी टेप आती है पैकिंग के काम यह हमारी ओवरलोग की मसीन है और दोस्तों हर मसीन के साथ एक क्रेट जोर होती है मेरे यह जो क्रेट आप देख रहे है ना ऐसी क्रेट आप देखेंगे अगरा जो बसती है तो इसमों ठाके आप डाल के चले जाओ तो कभी भी वह कोड़े में नहीं जाएगी इसलिए आप देखेंगे कोड़े में भी आप जैक मसीन के साथ भी क्रेट देखोगे तो यहाँ पर आप देखें एक मसीन मेरी नॉर्मल यह काली मसीन है ठीक है जिसे अम्रेला मसीन कहते हैं मैं पहले इसी पर काम करता था यह भी मोटर है और यहाँ पर देखेंगी तो यह देखी मैंने मलब पाओं के लिए भी मैंने छोड़ रखी है माल लीजे लाइट चली जाए अरजैंट सूट देना है तो आप इससे भी काम बना सकते लेकिन जैक मसीन और सब्सक्राइब走吧 यहाँ पे अगैसे लेग फोल्टोन अगर्पाइब है कर देखें करिए यहां पर यहां पाइप लगवाए लेकिन है पर सूट कभी पर यहां पर देखिये अभी थोड़ी जो रोशनी है और बढ़ जाएगी मैंने यहां पर बटन दबाया दो टूब लाइड में थोड़ी बिलिंग हो जाएगा एक तम देख सकते हम यह वाइट रोशनी का बिलिंग तो यह मैंने बनाया था कि आज के मतलब ब्लाउच के जो मैं वीडियो से बनाऊंगा तो यहाँ पर एक अच्छी रोसनी आए इसलिए मैंने आप भी सारा सेटप करवाया था तो दोस्तों चोटी सी बुटिक है सिलाई कर दी मैंने आपके कर दिये बंद और कोसिस है हो सकता है मैं अपनी जो जैक वाली मसीन है यह सेल करूँ जब भी सेल करूँगा आप मेरे ब्लॉग देखते रहना आपको पता चल जाएगा अगर आपको किसी को भी यह मसीन लेनी हो तो मैं उससे कॉंटक कर सकता है फरवेरी में मैंने यह पर्चेस करी थी लेकिन अभी इसका प्ला जो तोल में हैं लेकिन दोस्तों यह जो दागे होते हैं यह भी आपके तोल में आते हैं सारे समान मिलते हैं लैसिस मिलती है सब तोल में मिलता है कहां मिलेगा कैसे मिलेगा यह हम आपको आने वाली वीडियो में बनाते रहेंगे हमारे साथ जूड़े रहें तो चली दोस्त आना है आपको कहीं पर नहीं मूलना आपको मेरी बुटिक मिल जाएगी और यहां से जब आपको मैंने दिखाया था तो देखिए ऊपर की साइड में जो नीला नीला आपको दिख रहा है मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूं यह जो देख रहे हैं आप यह मेरा घर है तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में दिखाया था ना तो इस तरीके से दोस्तों पास में बिल्कुल मेरे बुटिक हैं और अब जो हम जाएंगे तो देखिए यहां से थोड़ा आगे बढ़के यह रोड हम पकड़ेंगे यह रोड जो हमारी जारी यह जारी भाई के ओफिस की तरफ तो चलिए ओफिस पे चलते हैं और आपको वहां का भी ब्लॉग बना के दिखाते हैं तो दोस्तों यहां पर मैं एंटर कर चुका हूं भाई के ओफिस में और फरन कैमरे से तो मैं सायद आपको व्यू नहीं पूरा और यह हमारा तीसरा रूम है तो देखे दोस्तों बिल्कुल भी हालत सही नहीं है इसलिए मैं आपको दिखाऊंगा तो ॥ोड़ा आपको आजे तरफ सबता हूं तो यह देखिए यह भाई का जो काम है तो यहाँ पर भी धूल मट्टी आप देखेंगे, काफी जारा धूल मट्टी है, यह देखें, ठीक है, यह यहाँ पर बिल्कुल सफाई नहीं हो पाई, तक्रीबन दू महीने का लोग डाउन लगा है, और यह पूरा का पूरा सैट अप है, यहाँ पर क TFT अगर आप देख सकते हैं, यह TFT अगर है, और यह है हमारे सिस्टम, जो हम बड़ी-बड़ी कंपनियों में मतलब किसी को अगर रिक्वार्मेंट होती है, दो कंप्यूटर की, तो हम यह रैंड पर देते हैं, जो लोग अपना काम करते हों, मंतली रैंड हमको देते हैं, तो उनका भाई का मेंन बिजनस जो है, वो कंप्यूटर का ही है, आप अगर गूगल पर भी सल्च करते हैं, रजा टेक्नोलोजी करके, तो आपको भाई का नमबर मिल जाएगा, मान लिजे अगर आपको दिल्ली-दिल्ली में ही, दो कंप्यूटर रैंड पर चाहिए हों, त तो दोस्तों, अब हम सेकंड रूम में चलते हैं, तो सेकंड रूम में आप देखेंगे, यहां पर देखेंगे, कुछ TFT यहां भी हैं, ठीक है, मतलब जगा कम के वजए से थोड़ा अलग भी हमने रखा हैं, और यह जितने भी आप पैकेट देखेंगे, तो मैं आपको एक करते रहते हैं, और इनको पोलोथीन में इसलिए रख दिया था, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पेस घेर रहता है, बुट्टिक में यह सारी चीज़े नहीं आती, क्योंकि यह तो सिर्फ अभी पजामे का है, पैंट वाला भी मैं आपको दिखांगे, तो दूसरे रूम में हैं, तो यहां पर हमने इस तरीके से पैकिंग रखी हुई है, अब हमें जब भी जितनी रुकायर्मेंट होती है, जैसे बीस हम हर किसी में से ले गए, इनको अच्छी तरीके से प्रेस लगाते हैं, इनका मेजरिमेंट लिखते हैं, जहां से फटा होता हुआ टेपिंग करत हैं, तो यह सारे के सारे जितने भी नैरो पजामा जिसके आप पिलाजो भी बना सकते हूँ, वह पैटरंस हैं, और यहां पर देखिए कुछ कतरंस वगरा हैं, ठीक है, जो मतलब वेस्टिज होती है, तो यह उसका मतलब है, मतलब गत्ता, ठीक है, उसके बाद दोस्तों यह कोशनी कर पाई, यह देखिए हमारी अलमारी हमने आप रखी है, यहां पर सारे पैटरंस जो मैंने आपको बुटिक में दिखाएं, तो यहां पर रोंगे, तो बहुत बुरी हालत है दोस्तों यहां की क्योंकि अभी हमने दो महीने से सफाई नहीं करी, तो आप देखेंगे किस तरीके से सारा का सारा माल पड़ा है, यहां पर आप देखें, और हमारी क्या नामे यहां पर इस तरीके से दोस्तों यह सारा का सारा समान है, भाई का ही है, यह सारा का सारा, ठीक है, तो यह रसोई है, तो हमारी कोई काम का नहीं है, क्योंकि हमने तो सिब रैंड पर लि यह पेपर यह जितना भी है सब पेपर है इससे ही हम कटिंग कर करके जो है तयार करके रखते हैं लेकिन अभी हमने बिल्कुल बंद कर रखी जैसे आपको मालूम है तब्याद भी ठीक नहीं है मेरी वह मुझे मास्टर पीस सारे बनाने होते हैं और रूम वगारा को भी हमें थीक करना देखिये आगे खिड़के वगारा भी नहीं है काफी चीजे और बाकि हमने इस तरीके से देखिए सोफिक लगा रखें क्लाइट वगारा आते हैं भाई के मिलने के लिए तो यहां पर सा कर रखा हैं पूरा मेंच वगए जादा हैं आप देख सकते हैं इतनी धू बनाते हैं जो मेंसे छोटे भाई हैं जो आपको मैंने दिखाया था कि वह हाफिज है वो और यह वाला जो भाई है चाचा कर अलगा यह दोनों का जादा में फोकस होता है अपने इस वाले बिजनस पर तो इन इन सब को यह संबालते हैं और बाकी दोस्तों आपने देखा हमार लोटीन में इसको रख दिया वरना कहां पर फैला रहता पता भी नहीं चलता है पैट हमारा काफी जाता नुकसान हो जाता क्योंकि पेपर भी स्टैंप बहुत जाता महंगा आ अब यहां पर हम जितने भी भाई हैं सब मिलके काम करते हैं ऐसा नहीं है कि वो जो कंप्वीट करने के बाद हमें वीड़ो से वजब करने के बाद हमें वीड़ों देनी है जो आज करमे नहीं लें और तब शराब होने और फन्स , चुटी दे रखिए वह उनको टाइम के आगए बहुत ही दे करने में लग जाता है फिर इसी तरीके से रात हो जाती है दोस्तों काफी जाता वीजी रहता था इसलिए मैंने अपनी बुटिक को पर्मानेंटली बंत कर दिया तो यहां पर दोस्तों जो हमने अब लिया है यह अब देखें लोगडाउन ओपन होने की देरी है जो भी चीज म का मो का होता है कि आप मौए पर व revel Scott मिलता है तो का से मिलेगी यही चीज में आपको इन ब्लॉग में दिखाने वाला हूं तो कल मैने आपको अपना स्टूडियो का बताया था आज आए आक आपने वे बडुक्टिक और अपने भाईवाली जगा दिखा दिया और यह भी द दोस्तों यह भी बताते रहा करो कि मतलब कि आप ब्लॉग में आगे क्या देखना चाहते हूं जैसे कि मैं बहुत जल्ड़ अपनी फैमिली से एक एक मिंबर से मिलवाना चाता हूं हमारे टोटल पांस फिलोर हैं जिसमें मेरी दो चाची के फिलोर हैं तीन फिलोर हमारे हैं ठीक है चाची का परिवार दो फिलोर में रहता है और हम लोग रहते हैं तीन फिलोर में हम कितने लोग पूरे टोटल रहते हैं सब एक एक बच् आपके क्लियर कर देता हूं तो आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको अपने घर के हर एक मेंबर से मिलवा हुआ तो दोस्तों आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट्स करें जूरू बता है वीडियो पसंद आए तो लाइफ और शेर करना ना भूलें थैंक्यू फॉर वॉच कर दो!